हेलो साथियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों यूपी पुलिस एसआई रिक्वायरमेंट 2021 के बारे में, अप्लाई ऑनलाइन फॉर 9534 पोस्टों पर। अब आप सोचोगे कि ये भर्ती है बहुत पहले आ चुकी थी, तो फिर आज वीडियो बनाने का क्या उद्देश्य है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कोरोना के कारण इसकी जो फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि थी, जो पहले 30 अप्रैल थी दोस्तों, तो इसको बढ़ा दिया गया है और अब 31 मई कर दिया गया, मतलब एक महीने लगभग ऑलमोस्ट आगे बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों आपके पास एक महीना और बच गया है। तो दोस्तों जिस जिन्होंने भी इसका फॉर्म भरा नहीं है तो दोस्तों आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। इसलिए मैं दोस्तों इस भर्ती की जो भी डिटेल है मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ। नेम ऑफ द पोस्ट, क्या नाम रहेगा, किस पद पर है ये वैकेंसी हो रही है। UP police sub inspector, platoon commander and fire officer online form 2021। Post की डेट है 14/8/2020। तो दोस्तों ये 2020 में ये आप ये विज्ञापन है वो जारी हो चुका था। लेटेस्ट अपडेट है वो 22/4/2021, मतलब कि तीन दिन चार दिन पहले की है। मतलब कि 22 अप्रैल 2021 को एक वापस एक नोटिस जारी हुआ है जिसके तहत इसकी जो LAST DATE थी फॉर्म भरने की उसको आगे बढ़ा दिया गया है। आगे बात करें दोस्तों तो टोटल वैकेंसी है नौ हज़ार तीन सौ पाँच सौ चौंतीस। अब इसमें ब्रीफ इंफॉर्मेशन है, संक्षिप्त इसकी जानकारी देते हैं। Uttar Pradesh Uttar Pradesh police recruitment board UP PRPB has given a notification for the recruitment of the sub inspector, जिसे हम उप निरीक्षक भी कहते हैं, मेल और फीमेल, महिला और पुरुष दोनों के लिए, platoon commander, PAC and fire officer vacancies. Those candidates are interested to the vacancy in UP Police and completed the all eligibility criteria can read the notification and apply online form. तो दोस्तों अगर आप इसमें पात्र हैं तो आप इसका फॉर्म है वो भर सकते हैं। दोस्तों आगे मैं आपको बताऊं, Uttar Pradesh UP police sub inspector and other vacancy 2020-21, इसकी एप्लीकेशन फीस है वो आपको बता दूं, all candidates should pay R चार सौ रुपये हैं। दोस्तों चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो आपको चार सौ रुपये भरने हैं। Pay the examination fees through e challan और debit card, credit card, net banking, आप इन तीनों मेथड से आप ये फीस भर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है, starting date to apply online, ये दोस्तों 1 अप्रैल 2021 से शुरू हुई थी। Closing date to fees payment submission of online application 30 मई 2021। तो दोस्तों इसको बढ़ा दिया गया है, कब से? 30 अप्रैल 2021 से EXTENDED टू 30 मई 2021।
इसमें एज लिमिट है वो क्या रहने वाली है, तो दोस्तों एज लिमिट एज ऑन एक जुलाई 2021 से इसकी गणना की जाएगी। आपकी कम से कम उम्र इक्कीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम है वो अट्ठाईस साल आपकी उम्र होनी चाहिए। अब इसमें आपकी जन्मतिथि है, कैंडिडेट शुड बोर्न, बोर्न यानी होता है जन्म, बिटवीन यानी के मध्य, किसके मध्य, दो जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से एक जुलाई दो हज़ार के मध्य आपका जन्म हुआ हो तो ही आप इस भर्ती के लिए पात्र होंगे। For more information regarding age limit refer notification. आप इससे अधिक जानकारी के लिए एज लिमिट देखने के लिए दोस्तों आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है देख सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है मिल जाएगा। दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या रहेगी, for SI and platoon commander जो पोस्ट है इसके लिए दोस्तों candidates should possess bachelor degree, possess यानी उसके पास में होनी चाहिए बैचलर डिग्री यानी कम से कम स्नातक जिसे हम फाइनल कहते हैं, any stream from any recognised university of in India. Bharat के किसी भी विश्वविद्यालय से जो बैचलर डिग्री है जिसे हम स्नातक कहते हैं वो हो सकती है, चाहे बीए हो, बीकॉम हो या बीएससी हो। इसके अलावा दोस्तों एक पोस्ट है आपके for fire officer posts, candidates should possess bachelor degree in science from any recognised university in India. दोस्तों अगर आप फायर ऑफिसर के लिए दोस्तों फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपके पास में दोस्तों स्नातक होना चाहिए, कौन कौन से मतलब किस स्ट्रीम से, साइंस स्ट्रीम से। तो दोस्तों अगर आपने बीएससी फाइनल ईयर पास कर ली है तो ही आप इसमें पात्र होंगे। इसके अलावा दोस्तों फिजिकल एलिजिबिलिटी भी है इसमें, मतलब शारीरिक जो दक्षता है वो क्या होनी चाहिए। फॉर मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट है वो एक सौ अड़सठ सेमी है, जनरल ओबीसी एससी एंड 160 सेमी है एसटी के लिए। एसटी को इसमें छूट दी गई है, बाकी जो जनरल ओबीसी और एससी है इन तीनों के लिए एक सौ अड़सठ सेमी है। इसके अलावा दोस्तों चेस्ट की बात करें जिसे छाती कहते हैं, 79 से 84 जनरल ओबीसी एससी और इसमें दोस्तों एसटी को थोड़ी सी इसमें छूट दी गई है, देख सकते हैं आप। रनिंग है 4.8 किलोमीटर, मतलब लगभग 5 किलोमीटर की रनिंग है, वो भी 28 मिनट्स में, तो काफ़ी सारा समय आपको मिल रहा है। यह है जनरल ओबीसी और एससी के लिए। दोस्तों 4.8 किलोमीटर रनिंग है वो 28 मिनट में एसटी के लिए, मतलब इसमें रनिंग में किसी एससी कैटेगरी को कोई छूट नहीं है अलग से। अब बात करें फीमेल कैंडिडेट्स की, हाइट है एक सौ बावन सेमी चाहिए जनरल ओबीसी एससी के लिए और एक सौ सैंतालीस सेमी चाहिए एसटी महिलाओं के लिए। चेस्ट है इसमें इनका कोई नहीं है। रनिंग, रनिंग की बात करें तो 2.4 किलोमीटर रनिंग है वो 16 मिनट में इनको करनी है जनरल ओबीसी और एससी के लिए, वो 2.4 किलोमीटर रनिंग है 16 मिनट्स में एसटी के लिए भी करनी है, मतलब इनको कोई रनिंग में इन एसटी को किसी भी प्रकार की अलग से कोई छूट नहीं है। अब बात करें वैकेंसी डिटेल की, तो दोस्तों पोस्ट का नाम क्या है, यहाँ पोस्ट का नाम है, टोटल पोस्टें कितनी है, sub inspector civil police. Police में जो दोस्तों उप निरीक्षक होता है, इंस्पेक्टर होता है, उसकी पोस्ट है नौ हज़ार सत्ताईस। प्लाटून कमांडर है, उसकी पोस्ट है चार सौ चौरासी। PSC and fire officer, इसकी पोस्टें हैं ट्वेंटी थ्री। दोस्तों आपको बता दूं कि पीएससी एंड फायर ऑपरेटर, इसके लिए दोस्तों आपके पास में बीएससी फाइनल ईयर की डिग्री होना कंपलसरी है। आगे बात करें, interested candidates can read full notification before apply online. आप अगर इसके इच्छुक हैं तो दोस्तों आपको जो पूरा नोटिफिकेशन है उसको फॉर्म भरने से पहले पढ़ लेना चाहिए। दोस्तों अब नोटिफिकेशन आप कहाँ से पढ़ोगे, मैं आपको बता दूं कि apply online, last date extended, इन सब की जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इन सब की लिंक है डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Notice regarding age limit, detailed notification, corrigendum regarding Aadhaar authenticating system, इसके अलावा शॉर्ट जो नोटिफिकेशन है, ऑफिशियल साइट है इसकी। तो दोस्तों इसकी ऑफिशियल साइट है उसका भी ध्यान रखना, क्योंकि फेक जो साइट्स है उनकी भी कोई कमी नहीं है। तो दोस्तों ऐसा ही है, बहुत बड़ी पोस्ट है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप स्वयं सोच के देखें कि दो मछलियां हैं तालाब में, एक छोटी सी है और एक बड़ी सी है। तो दोस्तों आप बताओ उनको पकड़ पकड़ना सरल किसको रहेगा, छोटी को या बड़ी को? अगर आपके अंदर हिम्मत है तो आप बड़ी को आसानी से पकड़ सकते हैं, जबकि जो छोटी मछली है वो मुश्किल से हाथ आती है। क्योंकि हम कहते हैं ना कि जो छोटी चीज़ है वो इधर उधर से निकल जाएगी, लेकिन जो बड़ी चीज़ है उसको हम आसानी से पकड़ लेंगे। तो दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, जितनी छोटी पोस्ट होगी उतना ही कंपटीशन क्या है ज़्यादा रहेगा। तो आप ये नहीं देखें कि एसआई की पोस्ट बहुत बड़ी पोस्ट है, हाँ बड़ी पोस्ट है, कंपटीशन भी है, लेकिन छोटी पोस्टों की तुलना में यहाँ कंपटीशन आपको थोड़ा सा कम दिखाई देगा। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप किसी भी प्रकार की तैयारी कर रहे हैं और आप एसआई के इच्छुक हैं तो आपको बेफिक्र होकर इसका फॉर्म है वो अप्लाई कर देना चाहिए, क्योंकि राजस्थान में भी एसआई की भर्ती आ चुकी है। तो दोस्तों राजस्थान की एसआई भर्ती कंप्लीट होने से पहले अगर आप UP SI की देखते हैं तो दोस्तों वो वहाँ और यहाँ सिलेबस में कोई ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा। आपकी तैयारी है उसका पता चल जाएगा आपको कि आपकी तैयारी कितनी क्या है। आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, एक एक्स्ट्रा जो आपकी भर्ती है। और दूसरी बात मैं बता दूं कि इस UP SI की जो भर्ती है इसमें भारत के किसी भी राज्य के लोग हैं वो फॉर्म है भर सकते हैं, क्योंकि जो जनरल की सीटें हैं वहाँ किसी भी राज्य का अभ्यर्थी है वो सिलेक्शन ले सकता है। तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया कि UP SI की जो भर्ती है इसकी जो LAST DATE है उसको बढ़ा दिया गया है और बढ़ाकर 30 मई 2021 तक इसकी डेट है वो बढ़ा दी गई है। तो दोस्तों जो भी वंचित अभ्यर्थी है जिन्होंने अभी तक इसके फॉर्म नहीं भरे हैं और भरना चाहते हो तो दोस्तों आप इसका जल्दी से जल्दी फॉर्म भर देवें। अंतिम तिथि का किसी भी प्रकार से कोई भी वो है इसका इंतज़ार न करें। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये पसंद आया है तो इसको लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।